एक टॉपिक है, जल्दी से उसको कर लेते हैं। उसी का moment of moment of inertia के से ही संबंधित है। लिखिए condition of rolling body condition of rolling body condition of rolling body without sliding over an inclined plane. Condition of rolling body without sliding over an inclined plane. जरा हेडिंग जो डाली है उसको दोबारा पढ़ लीजिएगा और उसको बताओ कह क्या रहा है। Condition of a rolling body without sliding over an inclined plane. देखो ध्यान से, एक inclined plane है, हमने कहा आप उस पर चलिए, स्लिप करिए तो आप स्लिप कर जाएँगे। क्या रास्ते में मिल जाए कि लुढ़क जाएँगे आप? नहीं समझ में आई बात, दोबारा समझिए फिर से। आप वाटर पार्क गए होंगे, शर्ट से ऐसे स्लाइड करते हैं, उसमें बड़ा अच्छा लगता है। आप ऐसे बैठ जाइए उस पर स्लाइडर पे और ऐसे बैठे बैठे स्लाइड कर जाइए, ठीक है। आप जरा ध्यान समझिएगा सिचुएशन क्या हो रही है। आप स्लाइड कर रहे हैं और रास्ते में थोड़ा सा पार्ट उसका बहुत बहुत खुरदुरा है, तो आप बताइए जब वहां पहुंचेंगे तो आपकी कंडीशन क्या होगी? आप जहां बैठे हैं वो पार्ट रुक जाएगा, पूरी बॉडी आपकी लुढ़क जाएगी। सही कह रहा हूं मैं? तो अगर फ्रिक्शन है सरफेस में तो बॉडी रोल कर सकती है, रोल कर सकती है। हमने rolling body बोली है और rolling body रोल करेगी। जैसे कोई ईंटा आप ले लीजिएगा रेक्टेंगुलर शेप का, क्यूबाइड शेप का, वो रोल नहीं करेगा, सिलेंडर रोल करेगा, डिस्क रोल करेगी। तो कोई rolling body किसी भी inclined plane पे कैसे रोल करती है उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं, जरा समझिएगा। ये एक rolling body है, मैं फिलहाल उसका सरफेस से सिलेंडर है उसका ये सरफेस बना देता हूं ऊपर का, या कोई बॉल में बना रहा हूं। ये एक rolling body है, ये एक rolling body है, ये किसी inclined plane पे रखी हुई है। रोल कहने की पहली कंडीशन है inclined plane फ्रिक्शन वाला होना चाहिए, क्योंकि अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो हो सकता है स्लिप कर जाए। और पहली हेडिंग है विदाउट स्लाइडिंग, स्लाइडिंग होना चाहिए। देखिए जब ये रखी होगी, ये इसका सेंटर ऑफ मास है, यहां पर इसका वेट जो होगा वो नीचे एक्ट करेगा, ये इसका थीटा इंक्लिनेशन है, ये नॉर्मल रिएक्शन होगा। अब मैं आर इस्तेमाल नहीं करूंगा रिएक्शन के लिए, क्योंकि आर मुझे रेडियस लेनी है, तो मैंने नॉर्मल रिएक्शन एन माना है।
और ये भी थीटा होगा, सही कह रहा हूं मैं। तो थीटा से लगा हुआ mg का कंपोनेंट mg cos theta होगा और नीचे की तरफ जो इसका कंपोनेंट होगा mg sin theta होगा। और ये बॉडी रोल कर रही है, स्लाइड नहीं कर रही है, तो फ्रिक्शन जो है वो ऊपर की ओर काम करेगा। मैं फिलहाल स्टैटिक फ्रिक्शन है, काइनेटिक फ्रिक्शन, ये स्टैटिक फ्रिक्शन होगा, ये काइनेटिक होगा, ये काइनेटिक फ्रिक्शन होगा। और मैं मान लेता हूं कि बॉडी नीचे की तरफ ए एक्सेलरेशन से आ रही है। डायग्राम बढ़िया स्मार्ट से बना हुआ है। अब जरा समझिएगा, मुझे इसका ये फ्रिक्शनल फोर्स निकालना है, क्योंकि यही भाई साहब हैं जो इसको रोल कराने के लिए सक्षम है। अगर इस, अगर इस चिकनी होती तो स्लाइड कर जाती बॉडी, सही कह रहा हूं ना मैं। अब देखो, एन तो एम जी कॉस थीटा को बैलेंस कर रहा है, यानी N is equal to M G cos theta, पहली बात। दूसरी बात, नीचे की तरफ एम जी साइन थीटा काम कर रहा है, ऊपर की तरफ एफ के काम कर रहा है, बॉडी नीचे एक्सेलरेट हो रही है, तो नेट एक्सेलरेशन ए है, तो फोर्स कौन सा ज्यादा होगा, M G sine theta minus F K is equal to M A. इसको एक क्वेश्चन नंबर टू डाल दीजिए। इसका फिलहाल रेडियस हम आर मान लेते हैं। एक्चुअली ये फ्रिक्शन कर क्या रहा है आपका, ये फ्रिक्शन आपको क्या दे रहा है जरा समझिएगा। जब आप उस स्लाइडर पे स्लाइड कर रहे थे, फ्रिक्शन ने आप जा, आपको टॉर्क कर, क्रिएट करा है ना, तो the torque acting, torque very good, acting on the body, हम पार्टिकल नहीं ले रहे हैं, बॉडी ले रहे हैं। टाउ इज इक्वल टू आपने क्या पढ़ा, एफ इंटू आर, तो tau is equal to F बोले तो एफ के, आर बोले तो रेडियस, क्योंकि इस सेंटर के चारों ओर रोटेट कर रहा है, तो यही आपका एक्सिस ऑफ रोटेशन है और यही एक्सिस से दूरी है। And tau is equal to F alpha चाहिए, I alpha, sorry, tau is equal to क्या पढ़ा है आपने, आई अल्फा, क्योंकि centre of moment of inertia भी इंट्रोड्यूस करनी है, तो यानी कि सो इसको नोट करिए पहले, में कुछ और प्रूफ आएंगे। अल्फा को हटाइए, अल्फा की वैल्यू आपने एक एटम में पढ़ी है, आपको याद होगा A is equal to R alpha, तो अल्फा को आप ए अपान आर लिख सकते हैं। सो एफ के, एफ के इंटू आर, एक मिनट, हाँ ठीक है, is equal to I A upon R, R बोले तो रेडियस, नॉट रिएक्शनरी फोर्स। तो यहां से एफ के की वैल्यू क्या निकलेगी, I A upon R square. इसको ही क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दीजिएगा।
अब इस डायग्राम को मैं रब कर रहा हूं, बना लिया है ना आप लोगों ने सभी लोग? हाँ, इस डायग्राम को मैं रब कर रहा हूं। डायग्राम बिल्कुल समझ में आया कैसे ये काम कर रहा है, क्योंकि विजुलाइज करना पड़ेगा आपको। <clears throat> इस एफ को उठाते हैं, हमको ए निकालना है ना, एफ के को उठाइए, क्वेश्चन टू में रख दीजिएगा। Putting F K in equation two, putting F K in equation two. ये ना कहिएगा पुटिंग रॉन्ग वर्ड है, हम जानते हैं रॉन्ग है, लेकिन थोड़ी बहुत अंग्रेजी यहाँ चलती है। एफ के बोले तो I A upon R square is equal to M A. हमको चूंकि ए निकालना है तो इस ए वाला टर्म उधर ले जाओ तो आएगा M G sine theta is equal to A common ले लेंगे तो आएगा M plus I upon R square. तो यहां से ए की जो वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी M G sine theta upon M plus I upon R square. एक तो एक्सेलरेशन का ये फार्मूला हमारे पास है। अब देखिए यहां पर चूंकि rolling body कोई भी हो सकती है, लेकिन हम यहां पर रेडियस ऑफ जायरेशन के टर्म में लिखेंगे। If K is the radius of gyration, K is radius of gyration. आपने कहा क्यों लिया इसको भाई? क्योंकि जो रेडियस ऑफ जायरेशन है वहां पर पूरी बॉडी का मास एक्ट करता है, it is not centre of mass. तो I is equal to हमने क्या बताया था, एम के स्क्वायर बताया था, याद है ना? So A is equal to M G sine theta upon, जब मैं यहां एम अपान के स्क्वायर करूंगा तो ये आ जाए, सॉरी एम के स्क्वायर करूंगा तो आएगा capital M plus M K square upon R square. अब क्या मैं एम एम ऊपर नीचे कट कर सकता हूं? तो ए बराबर आ जाएगा G sine theta upon one plus K square upon K है ये आर स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी है, इसको इक्वेशन नंबर थ्री डाल दो, फिलहाल फोर डाल दो। हैं विजिबल है ना? अब ये तो एनी rolling body है। अब मैं एक एग्जांपल लेके चलता हूं। मैंने आपसे कहा बहुत सारी rolling body आपके पास है, सिलेंडर है आपके पास, आपके पास सॉलिड स्फीयर है, आपके पास डिस्क है। किसी एक का एग्जांपल लेकर के मैं बताए दे रहा हूं, अन्य का आप अपने आप करेंगे। तो एक नोट लिखिएगा, If rolling body is a cylinder, पहला केस वन, नोट क्या केस वन लिखिएगा क्योंकि हमने जनरल rolling body ली है। If rolling body is cylinder, अब आपको पीछे पलट के देखना पड़ेगा कि सिलेंडर के लिए आई की वैल्यू क्या है। तो आई बराबर जो होता है, जनरल फार्मूला तो एम के स्क्वायर होता है और सिलेंडर का I half M R square होता है। ये आपको याद करने पड़ेंगे। देखिए मैं निकाल क्या रहा हूं, मैं इस rolling body का एक्सेलरेशन निकाल रहा हूं, तो मुझे के स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर चाहिए। तो मैं यहां से निकालूंगा के स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, एम कट गया। अब बताइए के स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर क्या निकलेगा, वन बाई टू निकलेगा। सही कह रहा हूं मैं? तो आप इस वैल्यू को उठाओ और इक्वेशन नंबर फोर में रख दो। तो बाई इक्वेशन फोर, ये मैं रब नहीं करना चाहता इसलिए मैं ये लिखा हुआ हूं। इक्वेशन फोर से आपको ए निकल आएगा। तो ए क्या निकलेगा, ए निकलेगा g sine theta upon one plus one upon two, तो this will become three upon two, तो this you can write two upon three g sine theta. तो आपने क्या देखा कि अगर कोई सिलेंडर रोल कर रहा है, अगर रोल कर रहा है फ्रिक्शन फोर्स की वजह से और थीटा उसका इंक्लिनेशन है, तो उसका ये एक्सेलरेशन होगा two upon three g sine theta. A निकल आया। अब देखो आई और ए की वैल्यू इक्वेशन थ्री में रख दो तो आपको वहां पर फ्रिक्शनल फोर्स भी निकल आएगा। निकाल लीजिएगा, putting I and A in equation three, putting I and A in equation three रखो यहां पर, तो आपको फ्रिक्शनल फोर्स भी निकल आएगा। आई क्या रखा आपने, हाफ एम आर स्क्वायर, तो half M R square into A क्या निकला आपका, two g sine theta upon three whole upon R square. अब मैथमेटिकल कैलकुलेशन करिएगा, टू टू कट जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, क्या आएगा one by three M g sine theta. तो इतना फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करेगा, one by three M g sine theta. सबको समझ में बात आ रही है हमारी?
अच्छा, अगर मैं कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन निकालूं तो आप जानते हैं F K is equal to होता म्यू के इंटू एन। तो अगर मैं म्यू के निकालता हूं तो आता है एफ के अपान एन, और एफ के निकाल चुके हैं कितना आप, one by three M G sine theta, और एन किसके इक्वल था, एम जी कॉस थीटा के, तो ये one upon three sine theta, sorry क्या बोल रहा हूं, one upon three tan theta. तो उस कंडीशन में ये कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होगा। तो पक्की बात समझ में आ गई। अब rolling body सॉलिड स्फीयर लेकर के कर लीजिएगा, और एक आध जो rolling body हूं आपको जो लगे रोल कर सकता है, अगर को रखने पर रोल कर सकता है तो उसका आई लिखिए, आई की वैल्यू उठा करके ए में रख दीजिए, ए की वैल्यू उठा करके आई और ए एफ के में रख दीजिएगा, एफ के की वैल्यू उठा करके म्यू के निकाल लीजिए, तो आपको उन सभी rolling body का एक्सेलरेशन मिल जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मिल जाएगा और फ्रिक्शनल फोर्स जो कि रिस्पॉन्सिबल है बॉडी को रोल करा।